हेलो welcome, जय हिंद दोस्तों। राजस्थान gk की ए, क्लास नंबर 16 लेकर आया हूं। देखिए अभी सिर्फ भूगोल भूगोल आपके राजस्थान gk की चला रखी है। राजस्थान के वन्य जीव अभयारण्य को यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं और जितने भी अभयारण्य हैं संपूर्ण अभयारण्य इस एक वीडियो में ही आपके कवर होने वाले हैं साथियों। तो 3rd ग्रेड मुख्य पेपर के लिए संपूर्ण निःशुल्क कोर्स यहाँ पर करवाया जा रहा है, जो कि लेवल 1 के लिए भी है और लेवल 2 के लिए भी है। पिछली जो 15वीं क्लास थी साथियों, उसमें हमने ए, क्या पढ़ा था, राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में पूरा पढ़ लिया था और इनसे संबंधित जो नियम वगैरह है, जो कानून पारित हुए थे, उनको भी पढ़ लिया था। आज हम वन्य जीव अभ्यारण्यों को पूरा पढ़ लेंगे और कल की क्लास में जो भी चीज़ें बची हुई है आपके मृगवन से संबंधित या अन्य भी और कोई चीज़ें, तो साथियों वो कल क्लास नंबर 17 में ये टॉपिक आपके पूरा हो जाएगा। शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। कल हमने राजस्थान के 3 राष्ट्रीय अभयारण्य पढ़े थे। कौन कौन से राष्ट्रीय अभयारण्य या राष्ट्रीय उद्यान? एक आपके केवलादेव वाला पढ़ लिया था कल वाली क्लास में। फिर केवलादेव के अलावा आपके केवलादेव कहाँ पर पड़ा था साथियों? भरतपुर में पड़ा था। केवलादेव के अलावा हमने मुकुंदरा हिल्स को भी पढ़ा था। तो मुकुंदरा हिल्स जो कि आपके कोटा में, झालावाड़ में और चित्तौड़ में, इसके बारे में भी हमने पढ़ लिया था। और इनके अलावा रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान को भी हमने पढ़ लिया था साथियों। अब यहाँ पर अभयारण्यों की बात करेंगे तो देखिए राजस्थान में अभयारण्य आपका आज का टॉपिक है। और एक खुशखबरी दे दूं आपको कि आज से आपके साइकोलॉजी के बिल्कुल टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज शुरू की गई है। तो सुबह 10 बजे के आसपास, 10 बजे या 9:30 या 10:30 के यहाँ पर आपके साइकोलॉजी के शैक्षिक मनोविज्ञान जो पहला टॉपिक है आपके, उसके शानदार प्रश्न आपको करवाए जाएंगे साथियों। तो सबसे पहले हम जो अभयारण्य हैं उनकी बात करेंगे। तो पहला जो अभयारण्य है वो है साथियों राष्ट्रीय मरु उद्यान। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे राष्ट्रीय मरु उद्यान, जो कि आपके जैसलमेर और बाड़मेर दो जिलों में फैला हुआ है साथियों। बता दूं मैं आपको, राष्ट्रीय मरु उद्यान नाम तो क्या है, राष्ट्रीय मतलब सेंट्रल लेवल पे, लेकिन ये इसका नाम है राष्ट्रीय मरु उद्यान। साथियों ये एक अभयारण्य है, ये राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। ये क्या है, एक अभयारण्य है जो कि कहाँ पर है, आपके जो जैसलमेर जिला है और आपके जो बाड़मेर जिला है साथियों, इन दोनों ही जिलों में आपके जो राष्ट्रीय मरु उद्यान है ये फैला हुआ है। आपको बता दूं कि इसका कुल क्षेत्रफल 3162 वर्ग किलोमीटर है, जिसमें 1900 वर्ग किलोमीटर तो आपके जैसलमेर जिले में है और 1262 वर्ग किलोमीटर आपके बाड़मेर जिले में है। तो देखो कितना बड़ा ये राष्ट्रीय मरु उद्यान है। साइज देखो इसकी, देखो कितना इसका क्षेत्रफल कितना है, कितना है 3162 वर्ग किलोमीटर। साथियों बहुत ही ज़्यादा इसका क्षेत्रफल है। डिस्ट्रिक्ट वाइज भी क्षेत्रफल पूछा जा सकता है इसके बारे में कि भाई पहली चीज तो राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ पर स्थित है, तो जैसलमेर और बाड़मेर में है। राष्ट्रीय मरु उद्यान का क्षेत्रफल कितना है, इकतीस वर्ग किलोमीटर है, जिसमें से 1900 वर्ग किलोमीटर जैसलमेर जिले में है और बारह वर्ग किलोमीटर ये कौन से जिले में है? बाड़मेर जिले में है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम बात करें इसकी स्थापना, इसको अभयारण्य कब बनाया गया था, तो राष्ट्रीय मरु उद्यान को सन 1981 में अभयारण्य घोषित किया गया था। साथियों कब किया गया था? सन 1981 में। देखें राजस्थान का सबसे बड़ा अभयारण्य है। देखो मैं आपको बता दूं कि आपको अलग अलग किताबों में इसका आंसर आपको कुछ अलग भी मिल सकता है, लेकिन फैक्ट आंसर तो यही है कि जो राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर और बाड़मेर जिले में है, यही क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा अभयारण्य है साथियों। तो एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा अभयारण्य कौन सा है? आपका आंसर होगा राष्ट्रीय मरु उद्यान, जो जैसलमेर और बाड़मेर जिले में है, जिसका क्षेत्रफल इकतीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में की गई थी। साथियों आगे बात करें तो इस राष्ट्रीय मरु उद्यान में, मतलब इस अभयारण्य में स्थित लाटी सीरीन क्षेत्र, जब हमने पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश पढ़े थे भौतिक विभाजन में, तो वहां पर भी मैंने इसका उल्लेख किया था कि लाटी सीरीन क्षेत्र जो कि आपके जैसलमेर में है साथियों, वहां सेवन घास पाई जाती है और इसे गोडावण की शरण स्थली कहा जाता है। मतलब सेवन घास को गोडावण, जो हमारा क्या है साथियों, राज्य पक्षी है। गोडावण क्या है हमारा राज्य पक्षी है। इसको बड़े चाव से खाते हैं और यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में आपको गोडावण देखने को मिल जाएंगे। इसीलिए इस राष्ट्रीय मरु उद्यान को गोडावण की शरण स्थली भी कहा जाता है। तो पूछा जा सकता है गोडावण की शरण स्थली किसको कहा जाता है? राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर बाड़मेर को कहा जाता है साथियों। आगे बात करें इस राष्ट्रीय मरु उद्यान के कौन कौन से उपनाम हैं, तो इसको जीवाश्म पार्क भी कहते हैं, इसको प्राचीन जीवाश्मों की संरक्षण स्थली भी कहते हैं, इसको गोडावण की शरण स्थली भी कहते हैं और इसको गोडावण का घर भी कहते हैं और इसको डेजर्ट पार्क के नाम से भी जाना जाता है। तो इतने सारे उपनाम हैं, सारे के सारे उपनाम आपको अच्छी तरह से याद होना चाहिए साथियों। कौन कौन से? जीवाश्म पार्क, क्योंकि यहाँ पर डायनासोर्स के समय के लगभग उस समय के साथियों जीवाश्म मिले हैं, प्राचीन जीवाश्मों की संरक्षण स्थली भाई जीवाश्म मिले हैं तो उनका संरक्षण भी वहीं पर होगा, इसीलिए प्राचीन जीवाश्मों की संरक्षण स्थली भी इसको कहते हैं। किसको? राष्ट्रीय मरु उद्यान को। गोडावण की शरण स्थली क्यों कहते हैं? क्योंकि साथियों यहाँ पर लाटी सीरीज क्षेत्र में कौन सी घास पाई जाती है? सेवन घास। और ये सेवन घास किसका प्रिय भोजन है साथियों? ये सेवन घास गोडावण का प्रिय भोजन है, इसलिए गोडावण ज्यादा कहाँ रहते हैं? राष्ट्रीय मरु उद्यान में रहते हैं। इसी वजह से इसको कहा जाता है गोडावण की शरण स्थली। शरण स्थली मतलब घर है जहां रहते हैं, तो गोडावण का घर भी इसको कहते हैं और डेजर्ट पार्क के नाम से भी इसको जाना जाता है। चलिए आगे बात करेंगे। इस अभयारण्य में चांदन नलकूप आकलवुड फॉसिल पार्क भी स्थित है। दोनों देखो, चांदन नलकूप के बारे में मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था कि भाई जो आपके चांदन नलकूप है ये क्या है साथियों? ये जैसलमेर जिले में स्थित है और यह थार का घड़ा भी कहा जाता है। किसको कहते हैं थार का घड़ा? चांदन नलकूप को कहा जाता है। और कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर में। और यह अभ्यारण्य भी जैसलमेर और बाड़मेर जिले में है। और देखो इस अभ्यारण्य में चांदन नलकूप भी है और आकलवुड फॉसिल पार्क भी है साथियों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। यहीं पर आकलवुड जो फॉसिल पार्क है ना, यहीं पर तो प्राचीन जीवाश्म है साथियों, इसी वजह से इसको प्राचीन जीवाश्मों की संरक्षण स्थली कहते हैं। चांदन नलकूप को थार का गढ़ा भी कहा जाता है, आपको बता दिया था मैंने, एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राष्ट्रीय मरु उद्यान में भूमिगत पाइपलाइनें स्थित है, इन भूमिगत पाइप लाइनों को गजलर कहा जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ है? जैसलमेर बाड़मेर में है। कब स्थापना की गई? 1981 में की गई। राजस्थान का सबसे बड़ा अभयारण्य है, इकतीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। गोडाउनों की शरण स्थली, गोडाउनों का घर आकलवुड फॉसिल पार्क यहाँ पर है, इत्यादि चीजें मैंने आपको बता दी है साथियों। यहाँ पाइपलाइनें बिछी हुई है और इन पाइपलाइनों को क्या कहते हैं? स्थानीय भाषा में गजलर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गजलर कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट बात करें तो आपके 2009 में इसे विश्व धरोहर में शामिल करने का प्रस्ताव रखा गया था और यहाँ पियूणा सांप भी पाया जाता है। पियूणा जो जहरीला सांप आपको पढ़ाया था ना मैंने, जब हमने पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश को पढ़ा था तो पियूणा पियूणा सांप के बारे में भी अध्ययन किया था कि यह बहुत ही जहरीला सांप होता है। और साथियों ये सांप काटता नहीं है, ये आदमी की सांसें छीन लेता है। मतलब वहाँ का जो आदमी जब सांसें लेता है तो उसके माध्यम से जहर अंदर चला जाता है और आदमी को पता भी नहीं चलता है, आदमी सोते सोते ही उसकी डेथ हो जाती है साथियों। तो यो वो जो पियूणा सांप है ये भी राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर बाड़मेर में पाया जाता है। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है इसका कि 2009 में इसे विश्व धरोहर में शामिल करने का प्रस्ताव रखा गया था। तो ये भी आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय मरु उद्यान को विश्व धरोहर की सूची में शामिल करने का प्रस्ताव कब रखा गया था? 2009 में रखा गया था साथियों। तो ये है आपके राष्ट्रीय मरु उद्यान जिसके बारे में हमने पढ़ लिया है। कहाँ पर स्थित है साथियों राष्ट्रीय मरु उद्यान? मरु मतलब उधर जैसलमेर बाड़मेर में याद रख सकते हो। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है, विशेष तौर पे याद रख लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करेंगे ताल छापर अभ्यारण्य की। साथियों ताल छापर अभ्यारण्य आपके चूरू जिले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? ताल छापर का नाम सुन रखा होगा, चूरू जिले में। और ताल छापर में सबसे इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि ये काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है। प्रश्न बनेगा तो यही बन सकता है आपके कि कौन सा अभ्यारण्य काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है, तो ताल छापर अभ्यारण्य काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है। और कहाँ पर है ये? चूरू में स्थित है। काले हिरणों को कृष्ण मृग भी आप कह सकते हो, कृष्ण मतलब काले, मृग मतलब हिरण साथियों।
देखिए, अगर बात करें स्थापना वर्ष की तो सन 1971 में ताल छापर को अभयारण्य का दर्जा दिया गया था। चूरू में स्थित है, काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट इसका यही है, आपको कुछ याद रहे नहीं रहे लेकिन आपको ये जरूर याद होना चाहिए कि ये काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध अभयारण्य कौन सा है, ताल छापर चूरू है। इस अभयारण्य में मेथिया नामक घास पाई जाती है। साथियों, साइप्रस रो, रोटंडस इसका जो वैज्ञानिक नाम है, ये एक प्रकार की नरम घास है साथियों। और इस घास को ये जो काले हिरण है बहुत ही चाव से खाते हैं, इनको बहुत ही ज़्यादा पसंद घास है। कौन सी घास है? मेथिया घास। मेथिया घास के बारे में जब हमने वन संरक्षण के बारे में हमने पढ़ा था साथियों, राजस्थान में वनों के बारे में जब हमने पढ़ा था, पिछली जो क्लासें थी उसमें भी हमने मेथिया घास के बारे में पढ़ लिया था साथियों, कि इसको कृष्ण मृग बड़े चाव से खाते हैं और कहाँ पर पाई जाती है ये, चूरू जिले में जो तालछापर अभयारण्य है इसमें पाई जाती है। बात करें तालछापर अभयारण्य के अगले फैक्ट की तो यहाँ कुरंजा पक्षी भी आसानी से देखा जा सकता है। देखो, कुरंजा पक्षी वही है जो अपने प्रियतम की याद में, जो साथियों प्रियतमा होती है, जो विरह के गीत गाती है, तो कुरंजा पक्षी का उसमें वर्णन मिलता है। वो जो कुरंजा पक्षी है वो भी ताल छापर में आपको हिरणों के साथ आसानी से उसको देख सकते हो साथियों। क्लियर है सभी के? कोई डाउट हो तो कमेंट कर देना साथियों। और लगातार क्लासें आपकी डाली जा रही है, एक भी दिन क्लास मिस नहीं की जा रही है। रोज डेली यहाँ क्लासें हैं और यहाँ पर यकीन मानिए आप, जितनी स्पीड से पढ़ा रहा हूँ फुल डिटेल के साथ में, तो उतनी स्पीड से आप कहीं पढ़ नहीं सकते हो इन सारी चीज़ों को। मैंने कहा है कि दो महीने में आपके पूरी राजस्थान gk पूरी हो जाएगी। जो पिछली मैंने हिस्ट्री की क्लासें पढ़ाई थी उनको मैं वापस प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा, तो जो टॉपिक पढ़ लिए थे उनको दोबारा नहीं पढ़ेंगे और जो नहीं पढ़े हैं उन सभी को दोबारा पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए आगे नेक्स्ट तीसरे अभयारण्य की बात करें तो तीसरा अभयारण्य है आपके सीता माता अभयारण्य। बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो जो मैंने यहाँ पर एक नंबरिंग के हिसाब से अभयारण्य लिखे हैं, नंबरिंग के हिसाब से मतलब जो जो अभयारण्य इंपॉर्टेंट है उनको मैंने आगे रखा है साथियों। जैसे हमने राष्ट्रीय मरु उद्यान पढ़ा, यहाँ से प्रश्न बनने के बहुत ज़्यादा चांसेज है। फिर उसके बाद में हमने ताल छापर पढ़ा तो यहाँ से प्रश्न बनता है। तीसरा हम पढ़ रहे हैं सीता माता अभयारण्य, ये भी बहुत ही प्रसिद्ध है साथियों। ये चित्तौड़गढ़ और सॉरी प्रतापगढ़ में मुख्य रूप से है और प्रतापगढ़ के साथ में इसका भाग चित्तौड़ और उदयपुर में भी स्थित है। कौन से अभयारण्य का? सीता माता अभयारण्य का कुछ भाग चित्तौड़ में भी है, उदयपुर में भी है। और सीता माता अभयारण्य मुख्य रूप से कौन से जिले में है? प्रतापगढ़ जिले में है। तो सबसे पहली चीज आपको ये याद आना चाहिए कि सीता माता कहाँ की थी? प्रतापगढ़ की थी साथियों। सीता जी कहाँ की थी? प्रतापगढ़ की थी। आप ऐसे भी याद रख सकते हो। तो सीता माता अभयारण्य प्रतापगढ़ में मुख्य रूप से याद रखना है। आपको कुछ याद रहे नहीं रहे, आपको ये दो चीजें याद रखना है, सीता माता प्रतापगढ़ और सीता, सीता माता उड़न गिलहरी के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध है। उड़न गिलहरी, उड़ने वाली गिलहरियां यहाँ पर पाई जा सकती है। एकमात्र ऐसा अभयारण्य राजस्थान का जिसमें उड़न गिलहरी पाई जाती है और इसके लिए ही प्रसिद्ध है सर्वाधिक साथियों। तो उड़न गिलहरी सीता माता अभयारण्य प्रतापगढ़ में पाई जाती है और ये जो अभयारण्य है प्रतापगढ़ के साथ चित्तौड़ और उदयपुर में भी है, ठीक है। इसके उपनाम सागवान अभयारण्य के नाम से भी इसको जाना जाता है, क्योंकि राजस्थान में सर्वाधिक जिस अभयारण्य में सागवान है वो भी आपके सीता माता है। इसको चीतल की मातृभूमि भी कहा जाता है। सीता माता अभयारण्य को चीतल की मातृभूमि के नाम से भी जाना जाता है। इसको सागवान अभयारण्य क्यों कहते हैं? क्योंकि राजस्थान में सर्वाधिक सागवान सीता माता अभयारण्य अभयारण्यों की बात कर रहे हैं अपन, अभयारण्यों की बात करें तो राजस्थान में सर्वाधिक सागवान सीता माता अभयारण्य में पाए जाते हैं और इसकी स्थापना है उन्नीस सौ उन्यासी में। उन्नीस सौ उन्यासी में इसको अभयारण्य का दर्जा दिया गया था। प्रसिद्ध है यहाँ की उड़न गिलहरी, जिसको मशोवा के नाम से भी जाना जाता है, चौसिंगा हिरण जिसको भड़ेल कहा जाता है साथियों। ये दोनों चीजें यहाँ की बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है। तो पूछा जा सकता है चौसिंगा मतलब चार सिंग वाला हिरण कौन से अभयारण्य का प्रसिद्ध है, तो कौन सा अभयारण्य का है साथियों? सीता माता। उड़न गिलहरी कौन से अभयारण्य की प्रसिद्ध है? सीता माता की साथियों। इस अभयारण्य में लवकुश नाम के दो झरने स्थित है। तो याद कैसे रखना है कि भाई सीता माता नाम है अभयारण्य का, क्या है? सीता माता। सीता माता के पुत्र जो थे वो कौन थे? लव और कुश। तो साथियों ये दो झरने मतलब सीता जी के साथ में आपको ये भी याद रखना है कि लव भी रहते हैं और कुश भी रहते हैं। तो साथियों इस प्रकार आप याद रख सकते हो कि लव कुश नामक दो झरने सीता माता अभयारण्य में, भाई सीता माता की जो जो उनके पुत्र थे, एक का नाम लव था, एक का नाम कुश था। तो इस प्रकार आप ये चीजें याद रख सकते हो। नेक्स्ट बात करें, राजस्थान की सबसे सुंदर छिपकली इसी अभयारण्य में पाई जाती है। इसके अलावा एक और बार आएगी आपके राजस्थान की सबसे सुंदर छिपकली, लेकिन छिपकली भी इसी सीता माता अभयारण्य में भी पाई जाती है। सबसे सुंदर छिपकली कौन से अभयारण्य में पाई जाती है? सीता माता में है। देखिएगा आगे बात करें तो इस अभयारण्य में पेंगोलिन नामक एक जलीय जीव पाया जाता है, जिसे स्थानीय भाषा में आड़ा हुला कहा जाता है। तो देखो इंपॉर्टेंट फैक्ट, मैंने कहा ना कि वो चीज़ें आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर, करवाई जाएगी बिल्कुल निःशुल्क। एक एक फैक्ट आपके लिए एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है साथियों। सीता माता अभयारण्य में एक ऐसा जीव है जिसका नाम क्या है? पेंगोलिन। नॉर्मली उसको किस भाषा में जाना जाता है? पेंगोलिन नाम से जाना जाता है, लेकिन है उसको स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है? आड़ाहुला। तो पेंगोलिन जलीय जीव किस अभयारण्य में? सीता माता में। पेंगोलिन को स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? आड़ाहुला कहा जाता है साथियों। यह सर्वाधिक औषधियों वाला अभयारण्य है और सर्वाधिक सागवानों वाला अभयारण्य भी आपके सीता माता अभयारण्य ही है साथियों। तो सागवान विशेष तौर पे याद रख लेना क्योंकि उपनाम भी है इसके आधार पर इसका। नेक्स्ट बात करेंगे चौथे अभयारण्य के बारे में, तो आपके चौथा अभयारण्य आता है शेरगढ़ अभयारण्य, जो कि कहाँ पर है? बारां जिले में है। जो कोटा, बारां, झालावाड़, बूंदी ये चार जिले हाड़ौती में आते हैं साथियों। तो ये जो शेरगढ़ अभयारण्य है बारां जिले में स्थित है और इसकी स्थापना की गई थी सन उन्नीस सौ इक्यासी में। देखें इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या क्या है शेरगढ़ के। तो इस अभ्यारण्य के मध्य से परवन नदी गुजरती है और इस अभ्यारण्य को सांपों की शरण स्थली के नाम से भी जाना जाता है। सांपों की शरण स्थली कौन सा अभ्यारण्य? शेरगढ़। तो आपको कैसे याद रखना है सांपों की शरण स्थली? साथियों सांप किसके ऊपर रहते हैं? शेर के ऊपर रहते हैं। याद रखना है किसके ऊपर रहते हैं? सांप शेर के ऊपर रहते हैं साथियों, आपको सिर्फ इतना याद रखना है। तो सांपों की शरण स्थली शेरगढ़ बारह। शेर, शेरगढ़ अभ्यारण्य कहाँ पर है? बारह में। और सांपों की शरण स्थली भी इसको कहा जाता है। इस अभ्यारण्य में शेरगढ़ दुर्ग, जिसको कोशवर्धन गढ़ के नाम से भी जाना जाता है, ये दुर्ग अलग-अलग नहीं है, दोनों एक ही है साथियों, अलग-अलग नामों से जाना जाता है। भाई शेरगढ़ दुर्ग में, शेरगढ़ दुर्ग ही शेरगढ़ अभ्यारण्य में ही रहेगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। ये तो नाम से ही पता चल जाएगा कि शेरगढ़ दुर्ग कौन सा अभ्यारण्य में है। तो आपके अगर विकल्प में शेरगढ़ है तो आप उसको सही कर दोगे। लेकिन इंपॉर्टेंट बात, बात यह है कि कोशवर्धनगढ़ दुर्ग कहाँ पर स्थित है, तो फिर वहां पर आपको याद रखना है शेरगढ़ दुर्ग में ये स्थित है, क्योंकि कोशवर्धनगढ़ जो दुर्ग है इसी को शेरगढ़ दुर्ग कहा जाता है, या शेरगढ़ दुर्ग को ही कोशवर्धनगढ़ दुर्ग के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर स्थित है? शेरगढ़ में। शेरगढ़ अभ्यारण्य कहाँ है? बारह में। और साथियों शेर के ऊपर कौन रहते हैं? सांप रहते हैं, सांपों की शरण स्थली। ये तीन चार चीजें विशेष तौर पे याद रखनी है। पांचवें नंबर पे बात करेंगे माउंट आबू अभ्यारण्य की। माउंट आबू सिरोही में कोई दिक्कत वाली बात नहीं, रटी रटाई चीजें हैं। माउंट आबू सिरोही सभी को नॉलेज इस चीज का। स्थापना 2008 में की गई थी, मतलब 2008 में माउंट आबू को अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था। साथियों क्या फैक्ट है, राजस्थान का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित अभ्यारण्य, क्योंकि आपको सबको पता है माउंट आबू बहुत ऊंची जगह है, नक्की झील भी वहीं पर स्थित है साथियों। इस अभ्यारण्य के मध्य नक्की झील स्थित है। नक्की झील तो हमने राजस्थान की झीलों में जो मीठे पानी की झीलें पड़ी थी वहां पर पढ़ी ली थी। सर्वाधिक ऊंचाई पर राजस्थान की झील कौन सी है? नक्की झील मध्य में स्थित है। तो जहां झील ही सबसे ऊंची है राजस्थान की, तो अभ्यारण्य भी ऊंचा रहेगा। तो सर्वाधिक ऊंचाई पर कौन सा अभ्यारण्य है? माउंट आबू अभ्यारण्य सिरोही में पड़ता है। नक्की झील इसमें स्थित है, ये आपको पता ही है। जंगली मुर्गों के लिए प्रसिद्ध है। ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जंगली मुर्गों के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, कौन सा साथियों? माउंट आबू सिरोही आपके जंगली मुर्गों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर भी सबसे सुंदर छिपकली पाई जाती है। सीता माता में भी सबसे सुंदर छिपकली है, और आपके जो माउंट आबू सिरोही है इसमें भी सबसे सुंदर छिपकली, मतलब वो जो छिपकली है सीता माता वाली जो प्रतापगढ़ में है ना, वही छिपकली आपके यहाँ पर भी पाई जाती है माउंट आबू में भी साथियों। तो ये है आपके माउंट आबू अभ्यारण्य जो कि राजस्थान के सिरोही जिले में स्थित है। क्या क्या याद रखना है? सर्वाधिक ऊंचाई पर है, नक्की झील है, जंगली मुर्गों के लिए प्रसिद्ध है, और सबसे सुंदर छिपकली भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको इसमें एक और दो तीन चीजें और क्या है, इस अभ्यारण्य में कारा नामक वनस्पति पाई जाती है जिससे नक्की झील का जल प्रदूषित होता है। आपको जब मैंने नक्की झील पढ़ाई थी तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि भाई नक्की झील में कारा नामक एक वनस्पति पाई जाती है जिसके कारण नक्की झील का पानी कैसा होता है साथियों, प्रदूषित हो जाता है। ये चीज तो मैंने आपको पहले भी पढ़ा रखी है, ठीक है। यहाँ सर्वाधिक दुर्लभ प्रकार के जीव जंतु व पक्षी भी पाए जाते हैं। कहाँ पर? सर्वाधिक दुर्लभ, मतलब अन्य कहीं जगह पे देखने नहीं मिलेंगे, देखने को नहीं मिलेंगे जो चीजें आपको माउंट आबू सिरोही में देखने को मिलेगी साथियों। तो चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट छठे अभ्यारण्य की तरफ। छठा है आपके कुंभलगढ़ अभ्यारण्य। कुंभलगढ़ कहाँ पर है? राजसमंद जिले में स्थित है। राजसमंद के साथ में उदयपुर और पाली जिले में। भाई ये कोई दुर्ग थोड़ी है कि राजसमंद ही राजसमंद रहेगा, कुंभलगढ़ तो अभ्यारण्य है, ठीक है। तो कुंभलगढ़ अभ्यारण्य राजसमंद, उदयपुर और पाली तीन जिलों में फैला हुआ है। कितने जिलों में फैला हुआ है? तीन जिलों में ये अभ्यारण्य फैला हुआ है। और इसकी जो स्थापना की गई थी वो की गई थी 1971 में। मतलब कुंभलगढ़ को अभ्यारण्य का दर्जा कब मिला था? 1971 में मिला था साथियों। बात करें तो इस अभ्यारण्य में कुंभलगढ़ दुर्ग स्थित है। भाई कुंभलगढ़ अभ्यारण्य है तो कुंभलगढ़ दुर्ग भी है राजसमंद में, तो वो भी इसी के अंतर्गत आता है, जिसमें महाराणा कुंभा की हत्या की गई थी और महाराणा उदय सिंह का लालन पालन हुआ था। किसमें? कुंभलगढ़ दुर्ग में ही महाराणा कुंभा की हत्या की गई थी और उदय सिंह का लालन पालन भी। जब मैंने आपको पहले रीड के टाइम पे हिस्ट्री पढ़ाई थी ना, तो ये सारी चीजें आपको पढ़ा रखी है साथियों। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य जंगली घूसर मुर्गों के लिए प्रसिद्ध है। जंगली मुर्गों के लिए तो कौन सा है? माउंट आबू सिरोही। और जंगली घूसर मुर्गों के लिए कौन सा है? कुंभलगढ़, जो राजसमंद, पाली और उदयपुर जिले में है साथियों। इस अभ्यारण्य को भेड़ियों की प्रजनन स्थली भी कहा जाता है और इसमें रणकपुर का जैन मंदिर भी स्थित है। रणकपुर के जैन मंदिर कहाँ पर है? पाली में है, तो पाली में भी ये फैला हुआ है। तो रणकपुर का जो जैन मंदिर है वो इसी अभ्यारण्य के अंतर्गत आता है। कुंभलगढ़ जो दुर्ग है ये भी इसी अभ्यारण्य के अंतर्गत आता है। कुंभलगढ़ राज अभ्यारण्य कौन से राज्य, कौन से जिले में स्थित है? राजसमंद, उदयपुर, पाली। दर्जा कब दिया गया था? 1971 में। और किसके लिए प्रसिद्ध है? जंगली घूसर मुर्गों के लिए। जंगली मुर्गों के लिए नहीं, जंगली घूसर मुर्गों के लिए। और भेड़ियों की प्रजनन स्थली भी इसको कहा जाता है साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे। आपके सातवें नंबर पे कौन सा अभ्यारण्य है? तो सातवें नंबर पे है आपके भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य, जो कि भैंसरोडगढ़ कहाँ पर पड़ता है? चित्तौड़गढ़ में पड़ता है। जिसने gk नॉर्मली पढ़ रखी है उनको शब्द ए, किसी जगह का नाम याद आते हैं उसको ये पता चल जाता है कि इस जिले में है। जैसे यहाँ पर हमने कुंभलगढ़ पढ़ा तो कुंभलगढ़ का नाम आता है हमारे माइंड में राजसमंद आ जाता है। भैंसरोडगढ़ कहाँ स्थित है? भैंसरोडगढ़ आपके चित्तौड़ में पड़ता है, तो अभ्यारण्य भी चित्तौड़ में पड़ेगा साथियों। उन्नीस में इसे अभयारण्य का दर्जा दिया गया था। इस अभयारण्य में मानदेसरा का पठार स्थित है। भैंसरोडगढ़ अभयारण्य में कौन सा पठार स्थित है? मानदेसरा का। अब ये मानदेसरा का पठार इंपोर्टेंट फैक्ट क्यों है साथियों? क्योंकि इस पठार पर चंबल व बामनी नदियों के संगम पर भैंसरोडगढ़ जल दुर्ग स्थित है, जो कि साथियों इस मानदेसरा के पठार पर ही है। इंपॉर्टेंट फैक्ट इसीलिए है, जो भैंसरोडगढ़ जल दुर्ग है चंबल और जहाँ बामनी नदी मिलती है वहां पर भैंसरोडगढ़ जल दुर्ग है, दो नदियां मिल रही है तो जल दुर्ग हो गया है ना। अब ये जो भैंसरोडगढ़ दुर्ग है ये किस पठार पर स्थित है? तो ये मानदेसरा के पठार पर स्थित है और ये मानदेसरा का पठार आपके भैंसरोडगढ़ अभयारण्य के अंतर्गत ही आता है। कहाँ है ये? चित्तौड़गढ़ जिले में है साथियों। इस अभयारण्य में ही राजस्थान का सबसे ऊंचा चुलिया जलप्रपात भी स्थित है। तो देखो राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? चुलिया जलप्रपात है साथियों, जो कि किस जिले में पड़ता है? आपके चित्तौड़गढ़ जिले में भैंसरोडगढ़ अभयारण्य के अंतर्गत ही आता है। जब हमने यहाँ पर नदियां पड़ी थी साथियों तो ये जलप्रपात के बारे में भी मैंने आपको बता दिया था कि राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात आपके चुलिया जलप्रपात है, जो कि अब यहाँ पर बात करेंगे कौन से अभयारण्य में है? भैंसरोडगढ़ अभयारण्य में है साथियों। चलिए आठवें नंबर पे बात करेंगे बस्सी अभयारण्य। तो बस्सी बस्सी अभयारण्य आपके चित्तौड़गढ़ जिले में ही स्थित है और यह अभयारण्य चीतल के लिए प्रसिद्ध है और 1988 में इसकी स्थापना की गई थी। तो भाई चित्तौड़गढ़ में एक तो भैंसरोडगढ़ अभयारण्य है और एक आपके बस्सी अभयारण्य है। चित्तौड़गढ़ जिले में कितने अभयारण्य हुए? दो। देखो एक राष्ट्रीय उद्यान भी हमने पढ़ा था चित्तौड़ कोटा और झालावाड़ में साथियों। दर, जो मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क है वो भी चित्तौड़ कोटा और आपके झालावाड़ में है। अभयारण्य जब हमने पढ़े तो भैंसरोडगढ़ अभयारण्य पढ़ लिया, उसके बाद में बस्सी अभयारण्य आया आपके, ये भी चित्तौड़गढ़ जिले में ही स्थित है। 1988 में इसे अभयारण्य का दर्जा मिला। और इम्पोर्टेंट फैक्ट क्या याद रखना है, सिर्फ एक ही फैक्ट है इसमें इम्पोर्टेंट, कि यह जो अभयारण्य है बस्सी अभयारण्य, ये चीतल के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? चीतल के लिए प्रसिद्ध है साथियों। तो चीतल के लिए कौन सा अभयारण्य प्रसिद्ध है? बस्सी अभयारण्य। कहाँ है? चित्तौड़ में। कब स्थापना की गई? 1988 में। नेक्स्ट नौवें नंबर पे बात करें तो नौवें नंबर पे आता है नाहरगढ़ वन्य जीव अभयारण्य। नाहरगढ़ कौन से जगह पड़ता है? जयपुर जिले में पड़ता है साथियों। कहाँ पड़ता है? जयपुर जिले में। तो नाहरगढ़ वन्य जीव अभयारण्य कहाँ पर है? जयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1980 में की गई थी। राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान जिसको बायोलॉजिकल पार्क कहा जाता है, ये नाहरगढ़ वन्य जीव अभयारण्य में ही स्थित है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, प्रश्न एग्जाम में पूछने के लायक बन रहा है। यहाँ पर बिल्कुल स्टार दीजिए, 5 स्टार देता हूं मैं इसको, याद रखिएगा। राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान या बायोलॉजिकल पार्क कौन से अभयारण्य में है? नाहरगढ़ वन्य जीव अभयारण्य में है। और नाहरगढ़ वन्य जीव अभयारण्य कहाँ पर है? जयपुर में है साथियों।
इस अभयारण्य में देश का तीसरा बियर रेस्क्यू सेंटर, जिसको हिंदी में कहेंगे भालू संरक्षण केंद्र, भी बनाया गया है साथियों। तो देश का, पूरे देश की बात की जा रही है, देश का तीसरा बियर रेस्क्यू सेंटर या भालू संरक्षण केंद्र कौन से अभ्यारण्य में है? नाहरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य में है। और कहाँ पड़ता है ये? जयपुर में पड़ता है। राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान या बायोलॉजिकल पार्क भी नाहरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य में ही स्थित है साथियों। नेक्स्ट दसवें नंबर पे बात करें तो दसवें नंबर पे आता है आपके जमवा रामगढ़ अभ्यारण्य। जमवा रामगढ़ अभ्यारण्य भी आपके कहाँ पर है? जयपुर में ही स्थित है। तो जयपुर में अभी हमने एक कौन सा पढ़ा? नाहरगढ़ पढ़ा साथियों। और नाहरगढ़ के अलावा एक और कौन सा पढ़ रहे हैं? जमवा रामगढ़। तो नाहरगढ़, जमवा रामगढ़ एक जैसे नाम है ना थोड़ा, तो दोनों ही आपके जयपुर जिले में स्थित है। उन्नीस सौ बयासी में इसे अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया। यह जो जमवा रामगढ़ अभ्यारण्य है ये जयपुर रियासत का शिकारगाह कहलाता है। मतलब जो जयपुर रियासत के जो शासक थे वो शिकार करने कहाँ पर जाते थे? जमवा रामगढ़ अभ्यारण्य में जाते थे, क्योंकि ये जयपुर में पड़ता है। इस अभ्यारण्य में कछवाहा वंश की कुल देवी जमुवाई माता का मंदिर भी स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसके बारे में कि कछवाहा वंश की कुल देवी जमुवाई माता का मंदिर कौन से अभ्यारण्य में स्थित है। अब ये तो आपको पता है कि कछवाहा वंश कहाँ का था? जयपुर का था साथियों। लेकिन ऑप्शन में नाहरगढ़ भी मिलेगा और जमवा रामगढ़ भी मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है। तो आपको क्या याद रखना है कि जमवा रामगढ़ नाहरगढ़ से बड़ा है और कुल देवी तो बड़ी होती है, बड़ी होती है तो बड़े जमवा रामगढ़ नाहरगढ़, नाहरगढ़ पांच शब्द है, जमवा रामगढ़ में तो सात शब्द है, ऐसे याद रख लेना है। तो कुल देवी बड़ी होती है तो जिसमें ज्यादा शब्द है उसी अभ्यारण्य में आपके इसका मंदिर है कछवाहा वंश के शासकों की कुल देवी का साथियों। तो जमवा रामगढ़ में यहाँ पर आपको जयपुर रियासत के शिकारगाह याद रखना है, शिकार खेलने आते थे और यहाँ इनकी कुल देवी भी थी कछवाहा वंश के शासकों की। नेक्स्ट बात करेंगे ग्यारहवें नंबर पर बंद बारेटा अभ्यारण्य। साथियों बंद बारेटा अभ्यारण्य की बात करें तो बंद बारेटा कौन से स्थान पर पड़ता है? आपके भरतपुर में पड़ता है साथियों। भरतपुर में भी कहाँ पर? बयाना में पड़ता है। बयाना नामक स्थान पर जो भरतपुर में, बयाना कहाँ है? भरतपुर में। तो बयाना नामक स्थान पर बंद बारेटा अभ्यारण्य स्थित है। इसे परिंदों का घर कहा जाता है। किसको? बंद बारेटा अभ्यारण्य को परिंदों का घर कहा जाता है। और इस अभ्यारण्य में बारेटा बांध भी स्थित है साथियों। बारेटा बांध भी, बंद बारेटा, भाई बंद बारेटा, बारेटा बांध, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। क्या इंपॉर्टेंट चीज है कि कहाँ स्थित है? भरतपुर में। और परिंदों का घर भी इसको कहा जाता है। किसको? बंद बारेटा अभ्यारण्य को, क्योंकि यहाँ बहुत अधिक मात्रा में आपको पक्षी देखने को मिल जाएंगे।
बारहवें नंबर पे बात करें रामसागर वन्य जीव अभयारण्य धौलपुर में है। तेरहवें नंबर पे बात करें वन विहार अभयारण्य धौलपुर में है। चौदहवें नंबर पे बात करें केसरबाग वन्य जीव अभयारण्य, ये भी धौलपुर में है। धौलपुर में तीन अभयारण्य हैं, केसरबाग, वन विहार और रामसागर। रामसागर की स्थापना 1955 में, वन विहार की स्थापना 1955 में और केसरबाग की स्थापना भी 1955 में। मतलब धौलपुर के तीनों अभयारण्यों की स्थापना 1955 में की गई। रामसागर वन में जाके केसर लाते हैं। क्या याद रखना है? राम वन में जाकर के क्या लाते हैं? केसर लाते हैं। कब लाते हैं? 1955 में लाते हैं साथियों। तो राम से राम सागर, वन से वन विहार, केसर से केसर बाग, तीनों की स्थापना कब की गई? 1955 में। और तीनों कहाँ पर है? धौलपुर जिले में है साथियों। रह जाएगा ना याद, कोई डाउट तो नहीं है ना? क्लियरिटी हुई कि नहीं हुई? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात करेंगे पंद्रहवें नंबर पे कौन सा अभयारण्य की? फुलवारी की नाल अभयारण्य। फुलवारी की नाल अभयारण्य आपके उदयपुर जिले में मुख्य रूप से है और उदयपुर के साथ में यह राजसमंद और पाली जिले में भी स्थित है साथियों। जैसे हमने जो कुंभलगढ़ अभयारण्य देखा था वो राजसमंद में तो था ही, लेकिन उसके अलावा भी मैंने आपको बताया था उसी प्रकार फुलवारी की नाल अभयारण्य भी उदयपुर के साथ में ही राजसमंद और पाली जिले में भी स्थित है। मुख्य रूप से कहाँ है? उदयपुर में। नंबर की ओर बढ़ते हैं। आपको फुलवारी की नाल में यही याद रखना है, मुख्य रूप से उदयपुर में है, राजसमंद पाली में भी इसका भाग है। स्थापना वर्ष है उन्नीस सौ तिरासी और सघन फूलों के लिए प्रसिद्ध है साथियों ये। तो सोलहवें नंबर की ओर बढ़ेंगे। आपके सोलहवें नंबर पर है जयसमंद वन्य जीव अभयारण्य। जयसमंद झील भी हमने पढ़ी थी साथियों। कौन सी? जयसमंद झील भी हमने पढ़ी थी। और जयसमंद झील कहाँ है? उदयपुर में स्थित है। और जयसमंद वन्य जीव अभयारण्य भी है। तो जयसमंद झील यदि उदयपुर में है तो जयसमंद वन्य जीव अभयारण्य भी कहाँ होगा? उदयपुर में ही रहेगा साथियों। स्थापना वर्ष की बात करें तो जयसमंद वन्य जीव को अभयारण्य का दर्जा कब दिया गया था? 1955 में इसको अभयारण्य का दर्जा दिया गया था। देखो इसमें झील भी स्थित है, जो आपके जयसमंद झील है उदयपुर में, ये जयसमंद वन्य जीव अभयारण्य के अंतर्गत ही स्थित है साथियों। बघेरों के लिए प्रसिद्ध है ये अभयारण्य और इसे जलचरों की बस्ती भी कहा जाता है। जलचरों की मतलब इसमें जयसमंद झील है तो वहाँ बहुत अनेक प्रकार की जलीय जो जातियां हैं, जीव जंतु है, वो पाए जाते हैं। इसी वजह से जयसमंद वन्य जीव अभयारण्य को जलचरों की बस्ती के नाम से जाना जाता है। तो जयसमंद वन्य जीव में क्या क्या याद रखना है कि इसमें जयसमंद झील है तो ज़्यादा दिक्कत वाली बात है ही नहीं। जयसमंद झील का है उदयपुर में, तो जयसमंद वन्य जीव अभयारण्य भी कहाँ है? उदयपुर में। स्थापना वर्ष याद नहीं रखो तो कोई दिक्कत नहीं, पचपन है वैसे याद रह जाए तो बढ़िया। और अनेक जलीय जीव जंतु पाए जाते हैं, इसीलिए जलचरों की बस्ती कहते हैं और बघेरों के लिए प्रसिद्ध है। चलिए सत्रहवें नंबर की ओर बढ़ते हैं। आपके सत्रहवें नंबर पर है सज्जनगढ़ अभयारण्य। कौन सा अभयारण्य साथियों? सज्जनगढ़ अभयारण्य। सज्जनगढ़ अभयारण्य कहाँ है? उदयपुर में ही स्थित है। हमने अभी जो जयसमंद वन्य जीव अभयारण्य पढ़ा है ये भी कहाँ था? उदयपुर में। हमने जो फुलवारी की नाल पढ़ा है ये भी कहाँ था? उदयपुर में है साथियों। और उदयपुर में जो तीसरा हम पढ़ रहे हैं वो है सज्जनगढ़। उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना की गई थी सज्जनगढ़ की। बड़े आकार के गुलाबों के लिए प्रसिद्ध, बड़े बड़े गुलाब आपको सज्जनगढ़ में देखने को मिलेंगे साथियों। कौन से? बड़े बड़े गुलाब। यहाँ सज्जनगढ़ दुर्ग का दुर्ग भी स्थित है। सज्जनगढ़ अभ्यारण्य है तो सज्जनगढ़ दुर्ग भी रहेगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एक प्रश्न पूछ लिया कि सज्जनगढ़ दुर्ग कौन सा अभ्यारण्य में है, तो सज्जनगढ़ अभ्यारण्य में है। इसे मेवाड़ शाह, इसमें ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। प्रश्न पूछा कि सज्जनगढ़ का दुर्ग कौन से अभ्यारण्य में है, तो आप बता सकते हो सज्जनगढ़ का जो दुर्ग है ये सज्जनगढ़ अभ्यारण्य में स्थित है। और सज्जनगढ़ अभ्यारण्य कौन से जिले में स्थित है? उदयपुर में। देखो इसके अलावा उदयपुर में हमने कौन कौन से अभ्यारण्य पढ़े हैं? फुलवारी की नाल हमने पढ़ा है, अभी मैंने आपको बताया भी था। जयसमंद वन्य जीव अभ्यारण्य पढ़ा है, ये भी मैंने आपको बताया था साथियों। क्या कहा जाता है इसको? मेवाड़ शासकों का शिकारगाह, मतलब मेवाड़ के शासक यहाँ पर शिकार खेलने आते थे। जबकि साथियों जो जयपुर का कछवाहा वंश था वो कहाँ पर शिकार खेलने जाता था? तो जमवा रामगढ़ में जाते थे साथियों वो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बात करेंगे आपके अठारहवें नंबर पे कौन सा अभ्यारण्य है? जवाहर सागर अभ्यारण्य। जवाहर सागर अभ्यारण्य की बात करें तो ये मुख्य रूप से कोटा, बूंदी और चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है और 1975 में इसे साथियों अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है इसके? तो राजस्थान का प्रथम सर्प उद्यान यहाँ पर स्थित है। चंबल नदी यहाँ से गुजरती है और घड़ियालों का प्रजनन केंद्र इसको कहा जाता है। किसको? जवाहर सागर अभ्यारण्य को घड़ियालों का प्रजनन केंद्र कहा जाता है। प्रथम सर्प उद्यान, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट यही है आपके। अगर आप इसको स्टार देने की बात करें तो इस अभ्यारण्य में मैं फाइव स्टार दूंगा इस फैक्ट को कि राजस्थान का प्रथम सर्प उद्यान किस अभ्यारण्य में स्थित है? जवाहर सागर अभ्यारण्य में स्थित है साथियों। कहाँ पर है ये? कोटा, बूंदी, चित्तौड़ में, और चंबल नदी इस अभ्यारण्य के मध्य से गुजरती है। नेक्स्ट उन्नीसवें नंबर पे बात करेंगे राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य। साथियों यह आपके छह जिलों में स्थित अभ्यारण्य है। राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य कौन कौन से जिलों में? चित्तौड़गढ़ जिले में, कोटा जिले में, बूंदी जिले में, सवाई माधोपुर जिले में, करौली जिले में और धौलपुर जिले में। इन छह जिलों में राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है। इंपॉर्टेंट बात क्या है, जब हमने नदियों का टॉपिक पढ़ा था तो हमने चंबल नदी पढ़ी थी। राजस्थान में छह जिलों से होकर के ये गुजरती है। कौन कौन से जिलों से होकर के गुजरती है? चित्तौड़ जिले से, कोटा जिले से, बूंदी जिले से, माधोपुर से, करौली से और धौलपुर से। मतलब जो चंबल नदी गुजर रही है उस नदी के क्षेत्र को ही चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य कहा जाता है साथियों। उसके यूँ नहीं है कि भाई इसका कोई जंगल है, ये नदी का अभ्यारण्य है। ये राजस्थान का एकमात्र नदी अभ्यारण्य यही है साथियों। राजस्थान का क्या, भारत का भी कह सकते हो इसको कि नदी के अलावा ये अभ्यारण्य नहीं है। राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य ये नदी नदी में स्थित है साथियों। जो चंबल नदी गुजर रही है ना आपके छह जिलों में, इन छह ही जिलों में चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य स्थित है और भारत का एकमात्र नदी अभ्यारण्य है। इसे जलीय जीवों की प्रजनन स्थली कहा जाता है और घड़ियालों की सबसे बड़ी शरण स्थली भी इसको कहा जाता है। किसको? राष्ट्रीय चंबल। भाई नाम क्या? घड़ियाल, मगरमच्छ के जैसे होते हैं घड़ियाल, नाम सुना होगा आपने। तो साथियों घड़ियालों की सबसे बड़ी शरण स्थली भी इसको कहा जाता है और 1979, उन्नीस सौ उन्नासी में इसको अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था साथियों। तो क्या क्या याद रखना है इसमें से कि राष्ट्रीय चंबल जो घड़ियाल अभ्यारण्य है राजस्थान के कितने जिलों में स्थित है? छह जिलों में स्थित है। भारत का एकमात्र नदी वाला अभ्यारण्य, नदी नदी में स्थित कौन सा? राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य। भारत में, भारत में क्या, राजस्थान में घड़ियालों की सबसे बड़ी शरण स्थली कौन सा अभ्यारण्य है? तो चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है साथियों। बीसवें नंबर पे बात करें तो देखो एक और चीज इसमें है कि यह अभ्यारण्य घड़ियालों और गांगेय सूस के लिए प्रसिद्ध है साथियों। दोनों चीजों को याद रखना है। बीसवें नंबर पे बात करेंगे केला देवी अभ्यारण्य। केला देवी कहाँ पर है? केला देवी नाम आते ही नाम आना चाहिए आपके माइंड में करौली, क्योंकि केला देवी का मंदिर है यहाँ पर। तो साथियों केला देवी जो अभ्यारण्य है ये भी कहाँ पर रहेगा? करौली में रहेगा। कब दिया गया था इसको अभ्यारण्य का दर्जा? तो उन्नीस सौ तिरासी में केला देवी को अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था। इस अभ्यारण्य में त्रिकुट पर्वत स्थित है और इस त्रिकुट पर्वत पर ही केला देवी का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है साथियों। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये इसका कि केला देवी का प्रसिद्ध मंदिर किस पर्वत पर है? त्रिकुट पर्वत पर है। क्योंकि अगर प्रश्न आया कि केला देवी का प्रसिद्ध मंदिर कौन से अभ्यारण्य में है तो आपको पता चल जाएगा कि केला देवी अभ्यारण्य में नाम रहेगा वहां पर। कहाँ, कौन से जिले में स्थित है? करौली में। लेकिन कौन से पर्वत पर स्थित है? त्रिकुट पर्वत पर स्थित है। साथियों केला देवी करौली को डांग की रानी भी कहा जाता है, जिसको डांग लैंड के नाम से भी हम कह सकते हैं। कहाँ, किसको कहा जाता है? करौली को कहा जाता है साथियों। इक्कीसवें नंबर पे बात करें गजनेर अभ्यारण्य, तो गजनेर अभ्यारण्य जो बीकानेर जिले में स्थित है, यह साथियों जो गजनेर अभ्यारण्य है ये बटबड़ पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। कौन से पक्षी के लिए? बटबड़ पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। इसे रेत का तीतर भी कहा जाता है। बटबड़ पक्षी को रेत का तीतर, मतलब देखो बीकानेर में क्या है? मरुस्थल, मरुस्थल में क्या रेत है, तो रेत का तीतर किसको कहेंगे? बटबड़ पक्षी को। और कौन से अभ्यारण्य में पाया जाता है? ये गजनेर अभ्यारण्य में पाया जाता है। और गजनेर अभ्यारण्य कहाँ पर है? बीकानेर में स्थित है साथियों। बाईसवें नंबर पे बात करें सवाई मानसिंह अभ्यारण्य। साथियों सवाई मानसिंह अभ्यारण्य आपके सवाई माधोपुर जिले में स्थित है।
जिसमें देखो चिड़ी खो नामक पर्यटन स्थल है। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है सवाई मानसिंह अभ्यारण्य के बारे में कि कौन से जिले में स्थित है, सवाई माधोपुर जिले में स्थित है। साथियों यहाँ पर एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि चिड़ी खो नामक पर्यटन स्थल कौन से अभ्यारण्य में स्थित है, तो सवाई मानसिंह अभ्यारण्य में ही चिड़ी खो नामक पर्यटन स्थल है साथियों। तेईसवें नंबर पे बात करेंगे तो तेईसवें नंबर पे है आपके रावली टोडगढ़ अभ्यारण्य, जो कि आपके अजमेर में, पाली में और राजसमंद जिले में स्थित है। अजमेर, पाली, राजसमंद, रावली टोडगढ़ अभ्यारण्य राजस्थान का एकमात्र अभ्यारण्य है ये, जो राजस्थान के तीन संभागों में स्थित है, क्योंकि अजमेर जिला अजमेर संभाग में पड़ जाता है, पाली जिला जोधपुर संभाग में पड़ जाता है और राजसमंद जिला आपके उदयपुर संभाग में पड़ जाता है। मतलब ये जो तीन जिलों में ये अभ्यारण्य स्थित है, तीनों ही जिले अलग-अलग संभाग के हैं साथियों। तो राजस्थान का एकमात्र ऐसा अभ्यारण्य जो राजस्थान के तीन संभागों में यहाँ पर फैला हुआ है, कौन सा है? रावली टोडगढ़ अभ्यारण्य है साथियों। यह रीछ व जरखों के लिए प्रसिद्ध है। जरख नाम सुना है ना, जरख, रीछ साथियों यह इसके लिए प्रसिद्ध है। तो प्रश्न पूछा जा सकता है कि रीछ और जरखों के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? रावली टोडगढ़ अभ्यारण्य प्रसिद्ध है। खास बात क्या है कि ये तीन संभागों में स्थित है। कौन कौन से संभाग? अजमेर, जोधपुर, उदयपुर। उदयपुर संभाग का राजसमंद जिला है, जोधपुर संभाग का पाली जिला है और अजमेर संभाग का अजमेर जिला है साथियों इस अभ्यारण्य में। चलिए नेक्स्ट चौबीसवें नंबर पे बात करें तो चौबीसवें नंबर पे आता है आपके रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य। कौन सा अभ्यारण्य? रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य साथियों, ये है आपके बूंदी जिले में। कौन से जिले में? बूंदी जिले में स्थित है साथियों। उन्नीस सौ बयासी में इसको अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था। रामगढ़ विषधारी, विष को धारण करने वाला मतलब सांप, सांप मतलब अजगर, तो अजगर की शरण स्थली भी इसको कहा जाता है। किसको? रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को अजगर की शरण स्थली कहा जाता है। यहाँ पर चंदन वृक्ष पाए जाते हैं। सभी को पता होगा कि अजगर को कौन से वृक्ष पसंद कर, अच्छे लगते हैं, मतलब पसंद आते हैं साथियों, चंदन के वृक्ष पसंद आते हैं। इसी वजह से इसी को अजगर की शरण स्थली कहते हैं। रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य है, बूंदी में है। उन्नीस सौ बयासी में इसको अभ्यारण्य का दर्जा दिया था साथियों। यहाँ पर 2021 में राज्य की नवीनतम व चौथी बाघ परियोजना शुरू की गई है। ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मैं इसको 5 स्टार दूंगा साथियों इस अभ्यारण्य में, क्योंकि हमने बाघ परियोजना जो हमने कल वाले वीडियो में पढ़ी थी, कल हमने बाघ परियोजनाएं भी पढ़ी थी और आपने कल ही आपके राष्ट्रीय उद्यानों को भी पढ़ा था, तो उसमें चार बार, चार बाघ परियोजना पढ़ाई थी। चौथे नंबर पे साथियों हमने रामगढ़ विषधारी बाघ परियोजना के बारे में पढ़ा था, जो कि भारत की, भारत की क्या राजस्थान की चौथी बाघ परियोजना है और 2021 में साथियों इसकी शुरुआत की गई थी। सबसे नवीनतम बाघ परियोजना कौन से अभ्यारण्य में चलाई गई है?
रामगढ़ विषधारी अभयारण्य में। कब चलाई गई है? 2021 में। राजस्थान की ये चौथी बाघ परियोजना है और भारत की ये बावनवीं बाघ परियोजना है साथियों। इसे रणथंभौर के बाघों का जच्चा घर भी कहते हैं। रणथंभौर जो सवाई माधोपुर में है, इनके बाघों का जच्चा घर भी कहा जाता है साथियों, क्योंकि रणथंभौर भी बाघ योजना में, बाघ परियोजना के अंतर्गत शामिल है। ठीक है, चलिए 25वें नंबर की ओर बढ़ते हैं। 25वें नंबर पे है आपके सरिस्का अभयारण्य। कौन सा अभयारण्य? सरिस्का अभयारण्य। सरिस्का कहाँ पर है? अलवर में है साथियों। देखो दूसरी बाघ परियोजना सरिस्का में चलाई गई है। पहली तो रणथंभौर में चली थी, दूसरी सरिस्का में चली 1978 में, ठीक है। और 1973 में यहाँ पर रणथंभौर में पहली चली थी। तीसरी आपके जो आपके दर्रा अभयारण्य है, ठीक है, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान है साथियों, तीसरी बाघ परियोजना वहां चली। और चौथी कहाँ चली थी? रामगढ़ विषधारी अभयारण्य में, जो अभी हमने देखी थी 2021 में। सर्वाधिक मोर वाला अभयारण्य है सरिस्का अभयारण्य, जो भारत का राष्ट्रीय पक्षी है साथियों। मोर कौन से अभयारण्य में सर्वाधिक पाया जाता है? तो सरिस्का अभयारण्य जो अलवर में है, इसमें सर्वाधिक मोर पाए जाते हैं साथियों। 1955 में इसको अभयारण्य का दर्जा दिया गया था। यहाँ राजस्थान की दूसरी बाघ परियोजना 1978 में शुरू की गई थी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जब हमने बाघ परियोजना पढ़ी थी तो मैंने आपको बता दिया था। हरे कबूतरों के लिए प्रसिद्ध है, very important fact. Sariska Alwar सबसे इंपॉर्टेंट आपसे भी पूछा जा सकता है साथियों, यहाँ से प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट। ये अभयारण्य है सरिस्का अभयारण्य, जो कहाँ पर है? अलवर में, क्योंकि हरे कबूतरों के लिए ये प्रसिद्ध है। हरे गर्दन वाले तोते यहाँ पर पाए जाते हैं। दूसरी बाघ परियोजना 1978 में यहाँ पर शुरू की गई है। राजस्थान, सॉरी राजस्थान के भारत का राष्ट्रीय पक्षी सर्वाधिक जो है मोर, ये इसी अभयारण्य में है। तो ये आपको सारी चीजें आपके सरिस्का अभयारण्य जो अलवर में है इसके संबंध में याद रखना है। 26वें नंबर पे बात करेंगे सरिस्का अ अभयारण्य। सरिस्का अभयारण्य अलवर, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और सरिस्का ए अनार वाला ये भी आपके अलवर में ही है। 2012 में इसकी स्थापना की गई है सरिस्का ए की। राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य, सबसे छोटा, मात्र 3.01 वर्ग किलोमीटर, मात्र तीन वर्ग, तीन किलोमीटर, तीन क्या सॉरी तीन वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, मात्र कितना? तीन वर्ग किलोमीटर। तो प्रश्न पूछा जा सकता है राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य कौन सा है? सरिस्का ए, सरिस्का ए अभयारण्य, सरिस्का नहीं है, सरिस्का ए जो कि अलवर में ही है और 2012 में इसकी स्थापना की गई थी साथियों। 27वें नंबर पे आता है आपके सुंदा माता अभयारण्य, जो कि टोटल अभयारण्य मैंने कल ही लिखा दिए थे, 27 है, कल लिखाए थे ना मैंने, तो 27वां अभयारण्य है सुंदा माता अभयारण्य। कहाँ पर है? जालोर में स्थित है साथियों। 20 जुलाई 2010 को इसे भालू संरक्षण हेतु अभयारण्य बनाया गया, इसलिए इसे भालू अभयारण्य भी कहते हैं। इस अभयारण्य में सुंदा माता का मंदिर व राजस्थान का प्रथम रोपवे स्थित है। तो ये टोटल 27 अभ्यारण्य मैंने बता दिए आपको। सुंधा माता याद रखना है, सुंधा माता जालोर कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। कब बनाया गया? 20 जुलाई 2010 को इसको बनाया गया। किस लिए? भालू का संरक्षण करने के लिए कि यहाँ भालू सुरक्षित रह सके, इसलिए इसको भालू अभ्यारण्य भी कहते हैं। आपको सभी को पता होगा कि सुंधा माता में राजस्थान का प्रथम रोपवे भी स्थित है और सुंधा माता का मंदिर, ये जो रोपवे है इसी मंदिर में है साथियों, याद रखना है। तो ये आपके अभ्यारण्य का टॉपिक पूरा होता है। कल आपके वन्य जीव से संबंधित जो संरक्षण वाला जो दो टॉपिक है, इनमें साथियों आपका अंतिम क्लास रहेगी कल। उसके बाद में मृदा राजस्थान की जो मिट्टियां हैं उसके प्रकार है उनको देखेंगे साथियों। तो मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए। कहीं कोई कमी नजर आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, हालांकि फैक्ट बिल्कुल सही तरीके से लेता हूँ साथियों मैं।